So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की b.ed 2nd year की क्लासेस चल रही है। आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वह है creeating an inclusive school. इस सब्जेक्ट का जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा वह रहेगा ई-अधिगम, e learning. अब ये क्या होता है, इसका क्या महत्व होता है, इसकी क्या विशेषता होती है, ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता है b.ed एग्जाम में और इम्पोर्टेंट है क्योंकि आजकल हमारी जो लर्निंग है, हमारा जो अधिगम है वो ऑनलाइन ही होता जा रहा है। तो उसके बारे में भी हमें छात्रों को बताना होता है कैसे आप सीख सकते हैं। तो ये कोई लॉन्ग क्वेश्चन आता है b.ed 2nd year में, उससे संबंधित है। तब ई-अधिगम, e learning, इसे हम इलेक्ट्रॉनिक अधिगम बोलते हैं, e-shiksha भी इसे हम बोल देते हैं। अब ये होता क्या है, देखो e learning क्या होता है, कंप्यूटर, इंटरनेट, मोबाइल, इस तरह की तकनीकी का प्रयोग कर जब भी आप ऑनलाइन कुछ सीखते हैं वह आपका ई-अधिगम होता है। आसान सा पॉइंट है, इसको इतना ज़्यादा समझाने की तो ज़रूरत नहीं है। ई-अधिगम क्या होता है, कंप्यूटर तकनीकी वगैरह का प्रयोग करके, कंप्यूटर, इंटरनेट आदि तकनीकी का प्रयोग करके छात्रों द्वारा स्वयं किया जाने वाला अधिगम ई-अधिगम कहलाता है। इसमें स्टूडेंट क्या करते हैं, कंप्यूटर में काफ़ी सारी ऐप होती हैं जो बच्चों को ज्ञान प्रदान करती हैं, उन ऐप्स का यूज करके पढ़ सकते हैं। इंटरनेट पर जाकर कोई चीज़ सर्च करके उसको पढ़ सकते हैं, गूगल वगैरह पर कुछ चीज़ टाइप कर सकते हैं किसी भी टॉपिक्स के बारे में। काफ़ी सारी वेबसाइट होती है, उनका डेटा आ जाता है तो बच्चे उस डेटा को पढ़ सकते हैं। तो ये क्या हो रहा है, ऑनलाइन अधिगम हो रहा है, e learning हो रही है। इसके अलावा वर्चुअल क्लासेस ले सकते हैं बच्चे कंप्यूटर के द्वारा, जो हमारी ऑनलाइन कक्षाएं होती हैं घर बैठे ही ले सकते हैं, ये भी e learning है। तब इस प्रकार के सारे फॉर्म हमारे e learning में ही आते हैं। तो अगर e learning को हम बताना चाहें क्या होता है तो आप यही कह सकते हैं, कंप्यूटर, इंटरनेट आदि तकनीकी का प्रयोग कर छात्रों द्वारा किया जाने वाला अधिगम ई-अधिगम कहलाता है। अब इसके बारे में पढ़ते हैं थोड़ा सा। वर्तमान समय में शिक्षा के क्षेत्र में विकास लाने के लिए शिक्षा में सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का प्रयोग किया जा रहा है। ये b.ed फर्स्ट ईयर में हमने पढ़ लिया था ये टॉपिक, फर्स्ट ईयर में सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। इसमें क्या होता है, हम शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारे तकनीकी उपकरणों का प्रयोग करते हैं जिससे हमारी शिक्षा का प्रचार प्रसार किया जा सके, जिसमें छात्रों को ज्ञान प्रदान करने के लिए विभिन्न तकनीकी उपकरणों का प्रयोग किया जा रहा है। तो सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी के माध्यम से हम क्या करते हैं, बहुत सारे तकनीकी उपकरणों का प्रयोग करते हैं छात्रों को ज्ञान प्रदान करने के लिए। इसमें से कंप्यूटर प्रमुख है। कंप्यूटर आधुनिक समय में ई-अधिगम के शक्तिशाली उपकरण के रूप में सामने आया है। ई-अधिगम या e-shiksha का पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक अधिगम है, इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग। इसे कंप्यूटर प्रोत्साहित अधिगम भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि कंप्यूटर मेन होता है। अगर आप सीख रहे हैं ऑनलाइन कुछ या फिर तकनीकी उपकरण के द्वारा तो वो कंप्यूटर मेन है, उसी के माध्यम से आप ज़्यादातर सीखते हैं। मुख्य बल हमारा कंप्यूटर पर रहता है।
ई-अधिगम शिक्षा का एक नवीन प्रत्यय है जो परंपरागत अधिगम से बिल्कुल भिन्न है। इसमें कंप्यूटर, इंटरनेट, सीडी रोम आदि तकनीकी के उपयोग से अधिगम के वातावरण का विस्तार किया जाता है। यह वातावरण छात्र केंद्रित होता है, जबकि परंपरागत शिक्षण में वातावरण शिक्षक केंद्रित होता है। तो e learning में छात्र जो सीखते हैं वो अपने अनुसार सीखते हैं, और जो ये वातावरण होता है छात्र केंद्रित होता है, क्योंकि छात्र अगर किसी ऑनलाइन क्लास को ले रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं कोई, या कुछ चीज़ सर्च कर रहे हैं इंटरनेट पर, तो वे जब चाहें कर सकते हैं, जिस चीज़ को चाहें उस चीज़ को कर सकते हैं, तो छात्र केंद्रित होता है। लेकिन अगर हमारी जो नॉर्मल क्लासेज स्कूल में चलती हैं वो शिक्षक केंद्रित होती हैं। ई-अधिगम की प्रमुख विशेषता यह है कि पाठ्य वस्तु का प्रस्तुतिकरण एवं संचार इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के द्वारा किया जाता है, मतलब इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के द्वारा किया जाता है, कंप्यूटर, मोबाइल वगैरह वगैरह के द्वारा। अतः कंप्यूटर, इंटरनेट आदि बहुमाध्यम तकनीक का प्रयोग कर छात्रों द्वारा स्वयं किया जाने वाला अधिगम ही ई-अधिगम कहलाता है। ये कुछ बातें ई-अधिगम के बारे में लिखी हुई है, आपके मन में जो भी आता है वहाँ पर ऑनलाइन लर्निंग के बारे में, e learning के बारे में, आजकल जो ऑनलाइन लर्निंग चल रही है, आप यहाँ पर कोविड के बारे में भी लिख सकते हैं कि कोविड के आने के बाद ई-अधिगम में काफ़ी हमें बढ़ोतरी देखने को मिली है। ऐसे विद्यालय जो ई-अधिगम को नहीं बढ़ावा देते थे या ई-अधिगम जो तकनीकी है इसका प्रयोग नहीं करते थे, वे भी अब ई-अधिगम पर बल देने लगे हैं, ई-अधिगम के माध्यम से छात्रों को ज्ञान प्रदान करने लगे हैं। ये बातें भी हम लिख सकते हैं यहाँ पर। ई-अधिगम आधुनिक अधिगम तकनीकियों जैसे कंप्यूटर, बहुमाध्यम नेटवर्किंग आदि की सहायता से युक्त इलेक्ट्रॉनिक अधिगम है। इसमें अधिगम को सुविधाजनक बनाने के लिए विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों जैसे माइक्रोफोन, श्रव्य दृश्य टेप या आपकी वीडियो वगैरह हो जाती है, आप क्योंकि उसमें आप सुनते भी हैं देखते भी हैं, आदि का प्रयोग किया जाता है। ई-अधिगम के अंतर्गत में सभी प्रकार के अधिगम आते हैं जिसमें सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का प्रयोग कर, होता है। इसमें कंप्यूटर, इंटरनेट, वेब, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग, जो कॉन्फ्रेंसिंग कर लेते हैं हम, computer conferencing, video conferencing, email, chat, web, web हमारा वो इंटरनेट आ जाता है, डब्ल्यू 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 वेबसाइट से कुछ भी सर्च करना, ऑनलाइन लाइब्रेरी, ई बुक होती है हमारी, हम इंटरनेट से कंप्यूटर पर कोई बुक डाउनलोड कर सकते हैं या अपने कंप्यूटर पर किसी बुक को पढ़ सकते हैं, पीडीएफ वाली बुक जो होती है तो वो ई बुक होती है हमारी। डीवीडी, सीडी, रोम आदि का प्रयोग किया जाता है इसमें। दूसरे शब्दों में ई-अधिगम एक नवाचारी सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का रूप है जिसमें कंप्यूटर की सेवाओं का प्रयोग छात्रों के शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में किया जाता है। इसमें छात्र ऑनलाइन माध्यम से ज्ञान प्राप्त करते हैं। ई-अधिगम में कंप्यूटर का प्रयोग पाठ्यवस्तु के प्रस्तुतिकरण के लिए किया जाता है। इसके द्वारा छात्र विद्यालय के बाहर कहीं भी कुछ भी सीख सकते हैं। यह छात्रों को नवीन ज्ञान अर्जन करने की स्वतंत्रता देता है। इसके द्वारा शिक्षक की कमी को पूरा किया जा सकता है तथा शिक्षा को दूरस्थ स्थानों तक पहुंचाया जा सकता है। तो ये ई-अधिगम की जनरल सी बातें हैं, आप अपने शब्दों में कुछ भी लिख सकते हैं।
अब परिभाषा देख लेते हैं ई लर्निंग की क्या होता है। तो परिभाषा अगर लॉन्ग देखो, लॉन्ग क्वेश्चन में आता है ये क्वेश्चन, लॉन्ग में आता है तो दो परिभाषा आपको लिखनी होती है। शॉर्ट में आप एक भी लिख सकते हैं क्योंकि शॉर्ट में आपको एक या डेढ़ पेज भरना होता है और लॉन्ग में आपको दो डेफिनेशन लिखनी होती है। तो ब्रांडोन हॉल के अनुसार जब अनुदेशन का संचार आंशिक या पूर्ण रूप में विद्युत यंत्रों के माध्यम की सहायता से तथा वेबसाइट व इंटरनेट अथवा बहुमाध्यमों सीडी रोम डीवीडी से किया जाता है, उसे ई-अधिगम कहते हैं। तो ब्रांडोल हॉल ने क्या कहा, अच्छी परिभाषा दी है उन्होंने कि जब अनुदेशन, अगर हम छात्रों को ज्ञान प्रदान कर रहे हैं, उसका संचार किसी भी तरह से विद्युत यंत्रों के माध्यम से हो रहा है, हमारा मोबाइल हो गया, इंटरनेट, कंप्यूटर वगैरह हो गया, इस तरह से वेबसाइट व इंटरनेट का प्रयोग किया जा रहा है, या फिर इसके अलावा कोई बहुमाध्यम उपकरण सीडी रोम, डीवीडी, इनका प्रयोग किया जा रहा है, तब हम उसे क्या कहते हैं, ई-अधिगम कहते हैं। रोमन वर्ग ने क्या कहा है, ई-अधिगम में इंटरनेट प्रणाली का प्रयोग किया जाता है, इंटरनेट तकनीकों से पाठ्यक्रम का संचार किया जाता है, मतलब पाठ्यक्रम को छात्रों तक इंटरनेट के द्वारा पहुंचाया जाता है, जिससे ज्ञान में वृद्धि होती है और छात्रों की निष्पत्तियों में भी वृद्धि होती है, मतलब छात्रों की परफॉर्मेंस सुधरती है। रोमन वर्ग ने क्या कहा, इंटरनेट के द्वारा Syllabus को बच्चों तक पहुंचाया जाता है, इससे बच्चों की नॉलेज में वृद्धि होती है और उनकी परफॉर्मेंस भी इंप्रूव होती है। ये यहाँ से हटा लेना, ये फुल स्टॉप लगा हुआ है, पूर्ण विराम। अब बात करते हैं ई-अधिगम के प्रकार। अब देखो ई-अधिगम आप कई प्रकार से कर सकते हैं। नॉर्मल आप कोई पीडीएफ बुक डाउनलोड करके कंप्यूटर में पढ़ सकते हैं। इसके अलावा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा आप ऑनलाइन क्लास घर पर बैठे ले सकते हैं, वो भी ई-अधिगम ही है। इसके अलावा कोई कंप्यूटर में एप्लीकेशन पड़ी हुई है पहले से ही, उस एप्लीकेशन के द्वारा भी आप ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, या ऑनलाइन इंटरनेट पर जाकर आप कुछ भी सर्च करके पढ़ सकते हैं। तो ये अलग-अलग तरह के ई-अधिगम होते हैं, इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट है वो हम आगे पढ़ेंगे। पहला होता है हमारा सिंक्रोनस अधिगम, दूसरा होता है एसिंक्रोनस अधिगम, एक होता है हमारा ऑनलाइन अधिगम, एक होता है वेब आधारित अधिगम, एक होता है कंप्यूटर आधारित अधिगम, एक होता है मिश्रित अधिगम। इसमें से इंपॉर्टेंट दो हैं ये। पहला तो हमारा वेब आधारित अधिगम है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में एक और करेंगे। इसमें क्या होता है, जब आप इंटरनेट पर कुछ सर्च करके पढ़ते हैं, इंटरनेट की वेबसाइट पे काफ़ी सारा डेटा लिखा होता है, काफ़ी सारी वेबसाइट इंटरनेट पर होती है, काफ़ी ज्ञान उनमें होता है। जब आप इंटरनेट पर गूगल के द्वारा, याहू के द्वारा, बिंग के द्वारा कुछ सर्च करके पढ़ते हैं, वो वेब आधारित अधिगम होता है। इसके अलावा कंप्यूटर आधारित अधिगम में आप ऑनलाइन कंप्यूटर में कोई बुक डाउनलोड कर सकते हैं, वो पढ़ सकते हैं। कंप्यूटर एप्लीकेशन पड़ी हुई है, कंप्यूटर में कोई ऐप पड़ा हुआ है, उससे पढ़ सकते हैं, या काफ़ी चीज़ें इसमें कंप्यूटर से रिलेटेड आ जाती हैं। तो ये दो इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आपसे शॉर्ट या वेरी शॉर्ट में पूछ लिया जाता है। ई-अधिगम की विशेषताओं की बात कर लेते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है e learning का। ई-अधिगम में बहुत सारे माध्यमों का प्रयोग किया जाता है, मतलब जो भी तकनीकी हमारे पास है, जो भी माध्यम है, हम कोशिश करते हैं जितने माध्यमों का प्रयोग किया जा सके हम करते हैं।
इस प्रकार के अधिगम में छात्र अपनी गति से स्वयं सीखते हैं, उन्हें ऐसे अवसर देते हैं। एक बच्चा इंटरनेट का प्रयोग कर मान लेते हैं कोई टॉपिक अपना समझना चाहता है, कोई टॉपिक उसे नहीं पता, तो वह अपनी स्पीड से समझेगा, जितनी बार जिस चीज़ को पढ़ना चाहेगा, जितनी देर के लिए पढ़ना चाहेगा उतनी देर के लिए पढ़ेगा। ई-अधिगम को स्वाध्याय भी कह सकते हैं। स्वाध्याय मतलब बच्चे खुद सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। ई-अधिगम में अधिक से अधिक संख्या में छात्रों को सम्मिलित किया जा सकता है। सही बात है, अगर एक टीचर ऑनलाइन क्लास ले रहा है तो वह पूरे इंडिया के बच्चों को भी पढ़ा सकता है। इस अधिगम को कंप्यूटर द्वारा प्रोन्नत किया जाता है, मतलब कंप्यूटर प्रमोट करता है, बढ़ावा देता है इस अधिगम में। इसमें इंटरनेट प्रणाली का भी प्रयोग किया जाता है। यह अधिगम स्वनिर्देशित होता है, मतलब बच्चे स्वयं निर्धारित करते हैं हमें क्या चीज़ कैसे सीखनी है। नेट पर सर्च कर कुछ पढ़ना है या पढ़ने के द्वारा सीखना है, या यूट्यूब पर जाने के बाद हमें ऑनलाइन क्लास ले लेनी है, या हमारे जो स्कूल की ऑनलाइन क्लासेज चल रही हैं वे क्लासेज हमें अटेंड करनी है। तो स्वयं निर्देशित होता है, जो बच्चे होते हैं वे स्वयं निर्धारित करते हैं। इसमें छात्र अपनी आवश्यकताओं के अनुसार पाठ्य वस्तु का चयन करते हैं, हमें क्या चीज़ पढ़नी है बच्चे खुद डिसाइड करते हैं। ये अधिगम कक्षा अधिगम से मितव्ययी होता है, कक्षा अधिगम से मितव्ययी होता है ये, क्योंकि इसमें एक टीचर ऑनलाइन अगर क्लास ले रहा है तो वह काफ़ी बच्चों को पढ़ा सकता है। अगर उन्हीं बच्चों की कक्षाएं हम ऑफलाइन कक्षाओं की व्यवस्था करें उन्हीं बच्चों के लिए, तो अलग से विद्यालय खोलने होंगे, खर्चा ज़्यादा आता है। ई-अधिगम छात्र केंद्रित होता है। ई-अधिगम में भौगोलिक बाधाओं का समाधान होता है तथा मुफ्त शिक्षा का प्रावधान भी होता है। मतलब कुछ ऐसे क्षेत्र होते हैं, पहाड़ी इलाके, दूरस्थ पहाड़ी इलाके होते हैं, राजस्थान के इलाके होते हैं, जहाँ पर छोटे-छोटे से गांव होते हैं, अलग से स्कूल नहीं खोल सकते हम उनके लिए, या वहाँ तक शिक्षकों को नहीं पहुँचा सकते हैं, पूरी शिक्षा की सुविधा हम उन्हें नहीं दे सकते हैं। ऐसे कुछ दुर्गम दूरस्थ स्थान होते हैं। तो ई-अधिगम जो होता है वो इन बाधाओं का भी समाधान करता है। ई-अधिगम में संचार माध्यमों को संयुक्त रूप में प्रयोग किया जाता है। तो जो हमारे पास संचार माध्यम है जिसके द्वारा हम एक सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचा सकते हैं, उन माध्यमों को हम प्रयोग करते हैं। इसमें छात्रों को अंतःक्रिया करने के अवसर अधिक प्राप्त होते हैं। अब इसमें क्या होता है, बच्चे अंतःक्रिया ज़्यादा करते हैं। जैसे अगर हम बच्चों को कोई एप्लीकेशन दे सकते हैं कंप्यूटर में डाउनलोड कर, एप्लीकेशन में कुछ कुछ बातें लिखी हुई होंगी, एप्लीकेशन में लिखा होगा कि आपको ये करना है वो करना है, बच्चे उस एप्लीकेशन के साथ इंटरेक्शन करते हैं, बार बार क्लिक करते हैं, बार बार खुद पढ़ते हैं, तो अंतःक्रिया ज़्यादा होती है बच्चों की। नॉर्मल क्लास में बच्चे बैठे रहते हैं, टीचर बोलता रहता है। परंपरागत शिक्षण की तुलना में यह अधिक रोचक होता है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंस देख लेते हैं। बाकी जो e learning ई-अधिगम के इंपॉर्टेंस होते हैं, फ़ायदे होते हैं, हमने जो फर्स्ट ईयर में टीचर टीचिंग एंड टेक्नोलॉजी की जो बुक थी उसको पढ़ा था, उसमें पढ़ा था हमने शिक्षण तकनीकी के या शिक्षा तकनीकी के फ़ायदे। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर लिख सकते हैं। शिक्षा तकनीकी भी एक तरह से ई-अधिगम ही है। हम ई-अधिगम शिक्षा तकनीकी के अनुरूप ही अपने विद्यालय में, विद्यालय से बाहर ई-अधिगम की व्यवस्था करते हैं।
यह छात्रों को स्वयं सीखने के अवसर प्रदान करता है। ई-अधिगम स्वयं सीखने के अवसर प्रदान करता है। इससे शिक्षा का प्रचार प्रसार संभव है, क्योंकि हम शिक्षा तेजी से दूसरे स्थानों तक पहुंचा सकते हैं इंटरनेट, कंप्यूटर आदि का प्रयोग कर। इससे शिक्षा में गुणात्मक सुधार किया जा सकता है, मतलब हमारी शिक्षा की गुणवत्ता सुधर सकती है। टीचर अच्छे से पढ़ाएंगे, बच्चे अच्छे से पढ़ेंगे, रिजल्ट अच्छे से आएगा उनका, तो गुणवत्ता सुधर जाती है हमारी शिक्षा की। नेक्स्ट पॉइंट है, इससे एक शिक्षक अधिक छात्रों को शिक्षित कर सकता है। वही बात आ जाती है हमारी ऑनलाइन एजुकेशन वाली। यह छात्रों की शिक्षक पर निर्भरता को कम करता है, क्योंकि सभी बच्चे ज्ञान प्राप्त करने के लिए शिक्षक पर निर्भर होते हैं, लेकिन ई-अधिगम के आ जाने के बाद बच्चे खुद सीखने की कोशिश करते हैं, वो शिक्षक पर उनकी निर्भरता है वह कम हो जाती है। छात्र किसी भी समय इसका प्रयोग कर ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, तो इसका एक लाभ है। यह दूरस्थ शिक्षा की सफलता की संभावना को बढ़ाता है। जो हमारी डिस्टेंस एजुकेशन है, प्राइवेट कोर्सेज चलते हैं, ऑनलाइन बेसिस पर चलते हैं ज़्यादातर। पहले हम बुक वगैरह डाक से भेजा करते थे, कभी कभी पहुंचती थी, कभी नहीं पहुंचती थी, लाइव क्लासेस नहीं ले सकते थे। लेकिन जो दूरस्थ शिक्षा की सफलता की जो संभावना है वो बढ़ जाती है ऑनलाइन एजुकेशन के आने के बाद, e-shiksha के आने के बाद। आर्थिक रूप से निर्बल विद्यार्थियों के लिए बहुत उपयोगी है, क्योंकि अगर किसी महंगी यूनिवर्सिटी में नहीं जा सकते तो ऑनलाइन माध्यम से उस यूनिवर्सिटी से उनका जो पीडीएफ वगैरह है, जो Syllabus है, वो मंगा सकते हैं और उसका अध्ययन कर सकते हैं। इसके माध्यम से छात्र देश विदेश के किसी भी विश्वविद्यालय से घर बैठे ही कोई भी पाठ्यक्रम ग्रहण कर सकते हैं। इसके द्वारा ऑनलाइन कक्षाओं की भी व्यवस्था की जाती है, जिसमें छात्रों को नियमित कक्षाओं की भांति अंतःक्रिया के अवसर प्राप्त होते हैं। तो ऑनलाइन कक्षाएं बच्चे ले सकते हैं और जब ऑनलाइन कक्षाएं लेते हैं तो बच्चे शिक्षक को रोक सकते हैं। किसी भी टॉपिक को अगर शिक्षक पढ़ा रहा है, बच्चे पढ़ रहे हैं, तो बच्चे शिक्षक को रोक सकते हैं बीच में, सर हमारे ये नहीं समझ में आया। तो जिस तरह नॉर्मल कक्षाओं में बच्चे शिक्षक से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, यहाँ पर भी बच्चे शिक्षक से उसी प्रकार क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यह परीक्षा पेपर का निर्माण करने, उसे दूसरे स्थान पर भेजने, उन बच्चों के परिणामों की रिजल्ट की घोषणा करने आदि में सहायक होता है। यह शिक्षक प्रशिक्षण में भी सहायक होता है। तो ई एजुकेशन के माध्यम से हम टीचर को भी ट्रेनिंग दे सकते हैं। टीचर की भी ऑनलाइन क्लासेज चलती हैं वर्चुअल रूप में, तो उससे शिक्षकों की जो गुणवत्ता होती है, पढ़ाने की तरीका होता है उनको, उसमें सुधार आता है। तभी ये हमारी आज की क्लास थी e learning, ई-अधिगम जिसे हम बोलते हैं, ऑनलाइन अधिगम बोलते हैं इसे हम, इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक अधिगम बोलते हैं। तो ये होता क्या है, जब हम इंटरनेट, कंप्यूटर, मोबाइल आदि तकनीकी उपकरणों का प्रयोग कर स्वयं पढ़ते हैं, बच्चे स्वयं पढ़ते हैं, उसे e learning कहा जाता है। I hope आसान सा टॉपिक है, अब आप समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने b.ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। इस प्रकार b.ed की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.